हेलो दोस्तों, माय सुपर इंग्लिश क्लास में आपका स्वागत है। हम लोग इंग्लिश लिटरेचर में Indian English writer की स्टडी कर रहे हैं। आज आपके सामने है Amrita Pritam, ठीक है, who was born on 1919 and she was dead in 2005। तो ठीक है, ऑल the best आपको सारे exam, जो भी आप अगर PGT की तैयारी करें तो उसके लिए भी ऑल the best. NET की तैयारी करें, SET की तैयारी करें, बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ करिए। और हर जगह से अगर कोई बुक पढ़ रहे हैं, कहीं कोई यूट्यूब चैनल से तैयारी कर रहे हैं या और कहीं से पढ़ रहे हैं, तो बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ उस पर्टिकुलर वीडियो को देखिए शुरू से आखिरी तक, और हर वीडियो से कुछ ना कुछ आपको मिल जाएगा। और मेरा पूरा विश्वास है कि आपको कोई भी क्वेश्चन में चार ऑप्शन रहते हैं, तीन गलत रहते हैं, एक ही सही रहता है। तो अगर आप पढ़ते हैं तो ज़रूर आपके सामने वो क्वेश्चन जब आता है तो करेक्ट आंसर भी आपके दिमाग में आएगा ही आएगा, अगर आप स्टडी करते रहेंगे तो। तो इसलिए आप चाहे यूट्यूब चैनल से पढ़िए, अलग-अलग चैनल्स को देखिए और अलग-अलग बुक्स को देखिए और पढ़ते रहिए, और ये विश्वास रखिए कि आपको ज़रूर कोई भी क्वेश्चन जो exam में आएगा वो आपको बनेगा ही बनेगा। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए ऑल the best आपको। Amrita Pritam के बारे में हम पढ़ते हैं। She was born on thirty first August nineteen nineteen, ठीक है, 1919 में उनका जन्म हुआ था, 31 अगस्त, एट, एट गुजरांवाला पंजाब, जो कि अब पाकिस्तान में है, now in Pakistan. And his father name was Kartar Singh Hitkari. He was school teacher, उनके पिताजी जो स्कूल टीचर थे, and also he was a good poet and scholar of Brij Bhasha, Brij भाषा के बहुत अच्छे विद्वान थे। After her mother's death in 1930 they, they went to Lahore. वो लोग 1930 में उनकी मदर ख़त्म हुई, दोनों पिता पुत्री लाहौर चले आए। She was married to Pritam Singh in 1936, जिनका बचपन में ही उनसे विवाह सेट हो गया था। 1936 में उनके साथ विवाह हो गया। She became, become social activist and join the progressive writers movement. अब उनको राइटिंग का शौक था और वो उन्होंने प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट ज्वाइन कर लिया। She did job at the radio station of Lahore, but because of the partition she came to India. ठीक है, वहाँ पे उन्होंने काम किया रेडियो स्टेशन लाहौर में, और बाद में पार्टीशन के बाद इंडिया आ गई। Her work of Punjabi and Urdu language translated into many, उनके बहुत सारे जितने भी उन्होंने पोएम्स लिखी हैं, चाहे प्रोज लिखे हैं, एसेज लिखे हैं, अ, तो सारे के सारे जो है वो अधिक नाइन्टी, अ, सभी उन्होंने Punjabi और उर्दू में ही लिखी है। सारी ट्रांसलेटेड हुई है अदर अलग-अलग भाषाओं में, डेनिश में, फ्रेंच में, इंग्लिश में, जापानीज़ एक्सेट्रा। तो आज हम जो पढ़ रहे हैं उसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिटरेचर हम पढ़ेंगे जो इंग्लिश में ट्रांसलेटेड हुए हैं और बहुत पॉपुलर हैं।
She also gave service to All India Radio Punjab until 1961 and she wrote Black Rose, Shadows of Words and Revenue Stamp. ये तीनों जो है उनकी ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है उनका, ठीक है। कौन सा? Black Rose, Shadows of Words और रेवेन्यू स्टैम्प। इसके बारे में और आगे मैं आपको बताऊंगा। She wrote the novel Pinjar. Pinjar ये फिल्म है चंद्रकांत द्विवेदी जी के द्वारा निर्देशित है ना, उसमें मनोज बाजपेयी हीरो थे मेरे ख्याल से। तो the skeleton ये इंग्लिश में पब्लिश हुआ है नॉवल 1950 में। The story of partition relates the crisis of womens who suffered during the time. उस समय जो भी सहा है, सफ़र किया है दोनों ही तरफ के लोगों ने। She has portrayed the suffering of people of both the countries India and Pakistan. उन्होंने बहुत ही शानदार ये उनका नॉवल है the skeleton, English में पब्लिश हुआ, तो इसको याद रखिए the skeleton, the skeleton, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं। Because after she turn to Osho, Osho की तरफ उनका झुकाव हो गया था, तो she started writing and spiritual themes and dreams. उसमें क्या लिखा है उन्होंने? टाइम कॉन्शियसनेस लिखा है, ये इंग्लिश में ट्रांसलेटेड है, and call of the unknown, ये भी जो है इंग्लिश में ट्रांसलेट हुआ था, दोनों ही, ठीक है। फिर तो time consciousness, call of the unknown, हम तो English literature पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर इंग्लिश में ही आएगा, तो हिंदी में पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। पीपल्स ऑगस्ट ये जो है 1944 में पब्लिश हुआ था। कलेक्शन ऑफ पोएम, पोएम का कलेक्शन है which characterise criticise the war torn economy of, जो बंगाल फेमाइन हुआ था, सूखा पड़ा था, अकाल पड़ा था बंगाल में, तो उस समय उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था गवर्नमेंट की इकोनॉमिक कंडीशन जो भी रहा हो। तो ये पीपल्स ऑगस्ट जो है बहुत पब्लिश है, वो बहुत ज़्यादा उनका, अ, जो बोलना चाहिए, अ, इसके क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, in very early age she wrote poems named Immortal Waves, अमृत लहरें करके उन्होंने लिखा था, जो इंग्लिश में ट्रांसलेट हुई इमॉर्टल वेव्स, बहुत इनकी नामी पुस्तक है, पब्लिश्ड इन 1936, जो कि उन्होंने सिर्फ 16 साल की उम्र में लिखा था। क्या है? Immortal Waves, collection of poems. She also best known for ode to Waris Shah, ये एलिजी उन्होंने लिखी है, ओड किस, किसके लिए? ओड टू वारिस शाह, तो ये भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, ठीक है, तो इसको भी याद रखिए, ode to Waris Shah elegy है।
इमॉर्टल वेव्स आपने याद रखा, जो कि कलेक्शन ऑफ पोएम है, 1936 में 16 साल की उम्र में उन्होंने लिखा था। शी एडिटेड नागमणि, एक पत्रिका थी, monthly literary magazine in Punjabi for many years. काफ़ी साल तक उन्होंने इसका संपादन किया, एडिट, एडिट किया Nagmani. She was considered the first woman Punjabi poet, writer, novelist, essayist and autobiographer. ठीक है, तो पहली वुमेन है Amrita Pritam जी का नाम कौन नहीं जानता। ठीक है, तो नागमणि ये मैगजीन का नाम भी याद रखिए। फिर, फिर पिंजर पे फिर से आता हूँ मैं। The skeleton in is her famous novel, 1950 में पब्लिश हुआ। Famous and memorable character of this novel is Puro. तो पूरो उसका मेन कैरेक्टर थी, बहुत पॉपुलर कैरेक्टर है, तो हम लोग कैरेक्टर का नाम ही याद रखते हैं। This is the story of violence against women and masses, massacres during partition. ठीक है, तो ये it is a theme of novel and main story, relate, इसका एक क्वेश्चन अगर बनता है तो हमको ये बन जाएगा। फिर रिवेन्यू स्टैम्प उनकी एक नॉवल है, तो इज एन ऑटोबायोग्राफी है revenue stamp, which describe her love with the Sahir Ludhianvi के साथ उनका जो प्रेम था उसको इसमें डिस्क्राइब किया उन्होंने रिवेन्यू स्टैम्प में। दूसरा है अमृता इमरोज अ लव स्टोरी। ठीक है, तो the love story of Amrita, Amrita और इमरोज जो उनके मित्र थे उनकी लव स्टोरी है इसमें। ये भी ऑटोबायोग्राफी उनके अपने जीवन से रिलेटेड है। तो रिवेन्यू स्टैम्प का नाम याद रखिए, Amrita Imroz a love story याद रखिए। द स्केलेटन आपने याद रखा है, उसका कैरेक्टर, उसकी कैरेक्टर पूर्व या, याद रखिए। ठीक है, तो ये इनका इम्पोर्टेंट जो नॉवल या पोएम्स का कलेक्शन था जो मैंने आपको बताया, तो आप बहुत अच्छे से याद रखिए। इमॉर्टल वेव्स हो गया है ना, ओड टू वारिस शाह एलिजी है, नागमणि आपने याद रखा है, ये मंथली लिटरेरी मैगजीन्स थी। फिर ये उन्होंने ये ठीक है स्पिरिचुअल थीम्स राइटिंग जो लिखी है वो time consciousness, call of the unknown, फिर पीपल्स ऑगस्ट लिखा है इन्होंने 1944 में। तो ये सारे द स्केलेटन अभी आपको बताया है ना, shadows of the words also she has written. ये सभी याद रखिए, आपको ज़रूर काम आएगा। और मेरा पूरी प्रार्थना है कि इनमें से कुछ ना कुछ आपको परीक्षा में एक भी क्वेश्चन आ गया तो मेरा वीडियो सफल हो जाएगा। चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ जो प्रिपेयर कर रहे हैं किसी एग्ज़ाम की इंग्लिश लिटरेचर से रिलेटेड। और thanks for watching, we will meet next video.